नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट लेके आया हूँ। तो आज के वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि इस कम इस वीडियो के माध्यम से आ, बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट्स किया था कुछ कंपनीज के बारे में, उसके बारे में तो चर्चा करूंगा ही, साथ ही साथ मेरे खुद के कोई आ, दो कंपनी के बारे में डिस्कशन करूंगा जहाँ पे कुछ शानदार तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना है, जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न आपको सीखना चाहिए, जिसको सीखकर आप स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। और ये मेरे वीडियो जो है वो आपको हमेशा मैं बार-बार बोलता हूँ, मेरा कोई भी रिकमेंडेशन वीडियो नहीं होता है, हमेशा एजुकेशन पर्पस में ही आपके साथ शेयर करता हूँ। तो प्लीज़ किसी भी कंपनी के ऊपर काम करना है तो एक बार रिसर्च करके स्टडी करके जरूर काम करिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है SUMITOMO CHEMICAL। देखिए SUMITOMO CHEMICAL जो एक जापानीज कंपनी है वो इंडिया में सब्सिडरीज लेकर काम कर रहा है और इस कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब से लेकर एक आ, मतलब कंटिन्यूसली एक जर्नी हुआ था। उसके बाद लास्ट कुछ फ्यू डेज में कंटिन्यूसली एक करेक्शन देखने को मिला है। अब इस तरीके से करेक्शन क्यों हो रहा है उसके पीछे मैं रीजन दिखा दूं, उससे पहले आपको टेक्निकली चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैंने एक लेवल मेंशन करके दिया था कफ, और उसके बाद देखिए दो, दूसरा, तीसरा और चौथा। यहाँ पे देखिए एक बार कप बनने के बाद तीन बार यहाँ पे हैंडल भी कट बन चुके हैं। तो फाइनली यहाँ पे एक्चुअली दो बार हैंडल बन चुके हैं। तो देखिए यहाँ पे कप बनने के बाद यहाँ पे हैंडल भी बना था और यहाँ पे ब्रेकआउट भी हुआ था, मगर ब्रेकआउट कंफर्मेशन नहीं हुआ। तो उसके बाद नीचे आया, फिर से ऊपर गया तो ब्रेकआउट को ब्रेक नहीं कर पाया, फिर से नीचे आया और उसके बाद नीचे चले आए। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये आएगा, सर इस तरीके से सिचुएशन में आ, क्यों आया, उसके पीछे रीजन कौन सा है कि कंटिन्यूसली कंपनी सेल ऑफ हो रहा है। और मैंने आपको एक ट्रेन भी ड्रॉ करके दिया था, एक रेंज भी ड्रॉ करके दिया था, उस रेंज को ब्रेक डाउन कर दिया और नीचे चले चले जा रहे हैं। तो इसके पीछे कारण कौन सा है और कहाँ तक रुक सकते हैं? देखिए कहाँ तक रुक सकते हैं उसको दिखाने से पहले इस तरीके से करेक्शन होने के पीछे रीजन जान लेते हैं। देखिए कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो फाइनली आ चुके हैं। आप देखेंगे पिछले बार का जो सेल्स था करीबन 1122 करोड़ के आसपास था और इस बार कितना सेल्स हुआ करीबन 900 करोड़ के आसपास। तो कंपनी का जो एक्सपेंस है 843 करोड़ के आसपास टोटली एक्सपेंस, मतलब सॉरी मतलब तो पिछले बार का एक्सपेंस था और इस बार जो एक्सपेंस बना 715 करोड़। तो कंपनी का जो एक्सपेंस करने के बाद जो ओपीएम है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, जो पिछले बार 25% के आसपास था वो इस बार हो चुके हैं 21% के आसपास। और कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो 202 करोड़ से घट के हो चुके 140 करोड़, 145 करोड़ के आसपास। तो सोचिएगा कंपनी किस तरीके से यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी को कम किया। अभी क्वेश्चन आएगा सर कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी इतना कम क्यों हुआ? देखिए कंपनी के जो प्रोडक्ट है वो केमिकल्स के ऊपर है, केमिकल्स का प्रोडक्ट बनाते हैं और उसके साथ साथ कंपनी एक देखा जाए तो फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज के ऊपर बिलोंग करते हैं, एग्रो केमिकल्स के ऊपर काम करते हैं। तो एग्रो केमिकल्स का जो डिमांड है मार्केट में और स्पेशलिटी केमिकल्स का जो मार्केट में डिमांड है वो डिमांड थोड़ा सा कम हुआ है, जिसके चलते हुए इस कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज देखने को मिला है। अभी आपको समझ में आ चुके हैं कि कंपनी किस बेसिस में गिर रहा है। देखिए पहले रिजल्ट आने से पहले ही मार्केट को पता चल जाता है, बड़े-बड़े जो इंस्टीट्यूशन है, बड़े-बड़े जो ऑपरेटर है, उसको पहले से ही पता चल जाता है कि हाँ मार्केट में एक भारी भरकम गिरावट होने का चांसेस है। और इसलिए मैं बार-बार बोलता हूँ कि जब कोई भी रिजल्ट आने से पहले शेयर में एक नेगेटिविटी देखने को मिला है तो सोचिएगा रिजल्ट अच्छा नहीं आने वाला है, रिजल्ट कुछ कुछ वीकनेस में देखने को मिल सकता है। सेम टू सेम यहाँ पे मैं एज ए इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो देखिए इन्वेस्टर भी इस कंपनी के ऊपर छोटे मोटे क्वांटिटी के साथ ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे क्वेश्चन ये आएगा कि सर प्रमोटर के पास तो अच्छा होल्डिंग है, इंस्टीट्यूशन उतना ज़्यादा होल्डिंग क्यों नहीं किया। ठीक है, सबसे पहली बात कंपनी का मार्केट कैप 18,600 करोड़, ये तो ठीक है, आर ओ सी आर आई तो ठीक है, इनकम भी ठीक है, कर्जा भी जीरो है, सब कुछ ठीक है। फिर भी अभी जो सेक्टर, सेक्टर के ऊपर कंपनी काम कर रही है उस सेक्टर का ग्रोथ अभी स्लो हो चुके हैं। और मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ एक, एक जापानीज कंपनी है, तो Japanese parent organisation Sumitomo chemicals company के ही एक सब्सिडरी कंपनी है जो एग्रोकेमिकल्स के ऊपर, एनिमल न्यूट्रिशन के ऊपर एंड एनवायरमेंटल हेल्थ बिजनेस के ऊपर कंपनी काम करते हैं। ये सारी चीज़ मैं आपके लिए इसीलिए शेयर कर रहा हूँ क्योंकि कंपनी के बारे में जानकारी अगर आपको ज़्यादा ना रहे तो इस कंपनी के ऊपर डिसीजन लेना थोड़ा सा गलत होगा। तो जानकारी लेने के बाद ही आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। तो सुमितोमो केमिकल कोई बेकार कंपनी मैं नहीं कहूँगा, कंपनी मेरे हिसाब से बेस्ट है। फिलहाल के लिए पूरे के पूरे सेक्टर में प्रेशर है तो इस कंपनी के ऊपर तो प्रेशर बनेगा। तो लास्ट कुछ फ्यू डेज का अगर डिलीवरी का डेटा दिखा दूँ तो आपको दिखेगा कि अच्छा खासा डिलीवरी उठा जा रहा है। तो कब डिलीवरी ज़्यादा उठा जाता है? जब अच्छे कंपनी सस्ते दामों में मिलता है। तो अभी फिलहाल के जो सिचुएशन है अभी कहाँ तक आ सकते हैं, पहले बोल चुका हूँ कि जिस तरीके से करेक्शन हुआ उस बेसिस में मुझे लगता है 355 रुपीज़ के आसपास यहाँ पे इस लेवल तक वो जरूर आएगा, क्योंकि यही कंपनी के लिए एक प्रीवियस स्ट्रांगली एक बार, दो बार, तीन तीन बार यहाँ पे सपोर्ट क्रिएट किया, उसके बाद एक जर्नी स्टार्ट हुआ। तो मुझे लगता है इस लेवल को वो फिर से सपोर्ट के हिसाब से बनाएगा और इस लेवल जब टच करेंगे तो मैं कुछ क्वांटिटी ऐड करूंगा और मुझे लगता है थोड़ा सा एक जर्नी देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल के लिए आपके क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में चर्चा करूँ, सॉरी नेक्स्ट चर्चा करने से पहले मैं एक, एक SUMITOMO केमिकल के ऊपर एक और एक अपडेट आपको दिखाना चाहूंगा। इसके ऊपर एक बड़ा सा टारगेट रखा गया है, कितना, साढ़े चार सौ के आसपास। और इस टारगेट किसने रखा? प्रभुदास लीलाधर ने। प्रभुदास लीलाधर ने क्यों टारगेट रखा, उसके पीछे उनके कहने का रीजन है कि कंपनी का जो क्वार्टरली जो रिजल्ट है वो रिजल्ट पिछले बार को ईयर ऑफ ईयर को बीट नहीं कर पाया, मगर क्वार्टर ऑफ क्वार्टर को अच्छा खासा बीट किए। तो इसीलिए कंपनी में आज नहीं तो कल उसको रिकवरी जरूर होगा और एक अच्छा खासा टारगेट भी उन्होंने रखा है। तो करंट जो प्राइस है उस हिसाब से देखा है तो कंपनी का करंट प्राइस 375 है, तो ऑलमोस्ट 100 नहीं, ऑलमोस्ट देखा जाए तो एटी एट्टी परसेंट के आसपास, एटी सॉरी एटी रुपीज़ के आसपास यहाँ पे टारगेट रखा गया है। तो आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना और किसी के टारगेट को फॉलो करके ब्लाइंडली फॉलो मत करके चलना, आप एक बार रिसर्च करके काम करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है YASHO INDUSTRIES. देखिए मुझे बहुत सारे कमेंट्स कंटिन्यू फिर भी आ रहा है कि YASHO INDUSTRIES के ऊपर एक एक बार सर डिटेल्स वीडियो बना के दीजिएगा। अगर इस वीडियो में अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे तो मैं जरूर YASHO INDUSTRIES के ऊपर इन डेप्थ वीडियो लेके आऊँगा, क्योंकि ये भी एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करने वाला कंपनी है और आज इस कंपनी के ऊपर जो करेक्शन मोमेंटम देखने को मिला है वो सिर्फ एक ही कारण के है, कंपनी का स्पेशलिटी केमिकल्स। कंपनी का जो बिजनेस है स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर है, फूड जो एंटीऑक्सीडेंट है उसके ऊपर भी कंपनी काम करते हैं, एरोमा केमिकल्स के ऊपर, रबर के ऊपर कंपनी काम करते हैं, लुब्रिकेंट अधिस मतलब लुब्रिकेंट जो अधिसब प्रोडक्ट है उसके ऊपर भी कंपनी प्रोडक्ट बनाते हैं। तो सारे प्रोडक्ट डिमांडेबल है, मगर फिलहाल के लिए इसका डिमांड कम हुआ है क्योंकि इसके जो मेन रीजन है आप ध्यान से देखना, कंपनी कहाँ पे एक्सपोर्ट करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट यूरोप, अमेरिका और मिडिल ईस्ट कंट्री में और एशिया के कुछ कंट्रीज में करते हैं। तो यूरोप कंट्री में जो जो कंपनी स्पेशलिटी केमिकल्स बेच रहा था सारे कंपनीज का हालत खराब हो चुके हैं, क्योंकि चाइना ने सारे इंडियन कंपनी के हालत खराब कर दिया, क्योंकि वो डिस्काउंट प्राइस में यूरोप कंट्रीज को खुद का जो केमिकल्स प्रोडक्ट है वो बेच रहा है। तो उसके चलते हुए कंपनी के ऊपर प्रेशर देखने को मिला, सेक्टर के ऊपर प्रेशर देखने को मिला। देखिए अगर आपको पूछा जाए कि एक प्रोडक्ट मान के चलिए आप दुकान जा रहे हैं कि एक मतलब आ, कोई भी एक गाड़ी खरीदने के लिए, चलो एक बाइक खरीदने के लिए, तो यहाँ पे दो शोरूम है, दो शोरूम में सेम टू सेम प्रोडक्ट आप खरीदने के लिए जा रहे हैं। तो ये वाला जो शोरूम है इस और बी वाला जो शोरूम है, ये वाला शोरूम में आपका गाड़ी का कीमत बता दिया एक लाख रुपया, चलो एक लाख रुपया बता, बता दिया, और बी शोरूम में आपको बता दिया कि आपको मैं एक लाख रुपया देना नहीं पड़ेगा, आप मुझे ninety nine thousand five hundred rupees दे दीजिए। तो आप कहेंगे सेम गाड़ियाँ मिल रहा है और प्राइस पे थोड़ा सा पाँच सौ रुपया तो मेरा बच रहा है ना, तो इस पाँच सौ रुपये बचाने के चक्कर में तो आप कहाँ से लेंगे, ऑब्वियसली यहाँ से लेंगे, क्योंकि प्रोडक्ट तो सेम है। तो इसी तरीके से चाइना चाइना ने क्या किया, इंडियन मार्केट को बीट करने के लिए, इंडियन मार्केट को मतलब डुबाने के लिए वो सस्ते दामों में प्रोडक्ट को बेच रहा है। और एक रिपोर्ट के माध्यम से ये भी बताया जा रहा है कि चाइना इस तरीके से काम ज़्यादा दूर देर तक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसका जो रिजर्व है वो तो ख़त्म करने के लिए इस तरीके से डिसीजन लिया है, क्योंकि कोविड के टाइम में उसका बहुत ज़्यादा रिजर्व बढ़ गया था और इसीलिए वो उन्होंने इस तरीके से डिसीजन लिया। तो वो रिजर्व तो खत्म हो रहा है, तो अभी नया जो प्रोडक्ट बन रहा है, नया, नया जो रॉ मटेरियल से वो प्रोडक्ट बनाएंगे तो उसका कॉस्ट ज़्यादा आएंगे, तो वो डिस्काउंट में अगर बेचेंगे तो कंपनी बर्बाद हो जाएगा। तो अभी फिलहाल के लिए मुझे लगता है बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि आज नहीं तो कल केमिकल सेक्टर जरूर भागेंगे, क्योंकि केमिकल के बिना कुछ होगा ही नहीं, क्योंकि विदाउट केमिकल में कोई काम होगा ही नहीं। ऐसे बात को आपको जरूर याद रखना है।
और YASHO Industries के बारे में बात करूँ तो कंपनी के जो क्वार्टरली जो रिजल्ट है वो देखिए कुछ नेगेटिविटी, नेगेटिव तो वीकनेस में देखने को मिला, नेगेटिव, नेगेटिव नहीं कहूँगा क्योंकि कंपनी के जो सेल्स है वो लगातार बढ़, बढ़ने के चांसेस था वो यहाँ पे पहले देखिए पहले लगातार बढ़ रहे, बढ़ रहे थे और 2022 के बाद चाइना के इस हालत के कारण, इस सिचुएशन के कारण सेल्स डाउन होता गया और एक्सपेंस को भी कंट्रोल करने के बाद कंपनी का जो प्रॉफिटेबिलिटी था वो करीबन 10% के आसपास कम हो चुके हैं। अभी आ, रही बात इस कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर, आप देखेंगे तो प्रोमोटर के पास होल्डिंग्स है, उसके बाद पब्लिक के पास होल्डिंग है। तो इंस्टीट्यूशन क्यों ज़्यादा नहीं भरोसा करते हैं? देखिए हाल ही में कंपनी का लिस्टिंग हुआ और देखा जाए तो कंपनी का परफॉर्मेंस अभी भी उतना ज़्यादा हाई ग्रोथेबल नहीं देखने को मिला, इसलिए इंस्टीट्यूशन इसके ऊपर अभी भी निवेश नहीं किया है। अगर लास्ट कुछ फ्यू डेज का डिलीवरी डेटा का दिखा दूं तो कंटिन्यूसली एक एवरेज लेवल का डिलीवरी देखने को मिला है और यहाँ पे डिलीवरी का जो परसेंटेज है 66%, 68% के आसपास। तो कंपनी के ऊपर जो चार्ट पैटर्न बना है आप देखेंगे तो कंपनी के ऊपर एक बिग सेल अप देखने को मिला, कंटिन्यूसली एक सेल अप ट्रेंड देखने को मिला है। अगर यही रेंज को मैं आपके साथ मार्किंग करूँ तो कुछ इस तरीके से सीनरी आपको देखने को मिला है। तो कंटिन्यूसली यहाँ पे क्या हो रहा है, एक सेल अप मोमेंटम देखने को मिला है। तो मैं जरूर कहूँगा फिलहाल के लिए इस कंपनी के ऊपर कोई भी टेक्निकली चार्ट पैटर्न नहीं बना जिसके ऊपर मैं ट्रेड कर पाऊँ। तो एज ए इन्वेस्टर मैं इस कंपनी के ऊपर फोकस रखा हूँ, जब कुछ केमिकल सेक्टर के ऊपर गुड न्यूज़ आना स्टार्ट होंगे तब मैं इसके ऊपर ऊपर कंटिन्यू करूँगा। और आप कहेंगे सर क्या फिलहाल के इस सिचुएशन से मैं कुछ कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकता हूँ? देखिए आपका जो डिसीजन है उस डिसीजन के ऊपर मैं ये नहीं कहूँगा कि आपका डिसीजन बेकार है, डिसीजन सही है। आ, अगर आपको कंपनी के ऊपर भरोसा है तो जब करेक्शन होंगे धीरे धीरे करके आप क्वांटिटी ऐड करता आ, मतलब ऐड कर सकते हैं। तो बाकी मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं होता है, आपको मैं हमेशा बोलता हूँ कंपनी के ऊपर रिसर्च करके ही काम करना। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है टाइटन। टाइटन इंडिया के सबसे पॉपुलर कंपनी है। टाइटन के ऊपर मैंने एक इन डेप्थ वीडियो आपके साथ शेयर किया हूँ, उस वीडियो को जाकर देखना। बहुत सारे लोग यही सोच रहे हैं कि टाइटन का जो मेन बिजनेस है वो ज्वेलरी है। आपके बात सही है, मगर वो ज्वेलरी खरीदते नहीं है, वो लीज में लेते हैं। लीज में लेने का मतलब क्या है, मैं एक चीज़ आपको बता दूं। टाइटन के ऊपर सबसे एक राज की बात यही है, हम लोग सोचते हैं टाइटन पहले क्या करते हैं, रॉ जो मतलब गोल्ड है उसको खरीदते हैं, माइनिंग करते हैं और उसको गोल्ड को खरीदारी करने के बाद उस गोल्ड से वो ज्वेलरी बनाकर मार्केट में बेचते हैं। तो ऐसे बिल्कुल नहीं है, वो जब कोई भी गोल्ड को खरीदारी नहीं करता है क्योंकि उसका यही स्ट्रेटेजी है, वो गोल्ड जो बेचता है, जो रॉ गोल्ड जो बेचता है, जो मतलब सॉलिड गोल्ड जो बेचते हैं, तो उसके पास में जाकर वो बिजनेस इस तरीके से कर रहा है कि उसके पास में जाकर वो ये बोल रहा है कि मुझे आप गोल्ड दे दीजिए और उधारी में दीजिए, जब मैं गोल्ड बनाकर मैं मतलब गोल्ड बना लूँगा और उसके बाद मैं बेच दूंगा और आपका जो गोल्ड मैंने उधारी में लिया, मतलब आपका जो गोल्ड जो उधारी में लिया उसको मैं पैसा दे दूंगा। इसका मतलब वो गोल्ड खरीदारी नहीं कर रहा है, उसको वो लीज में ले रहा है। मतलब आप देखा जाए तो एक आ, कुछ बिजनेस का मॉडल्स जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग मॉडल है, फिर भी यहाँ पे कंपनी को लीज हमेशा मिल ही जाता है। अगर लीज ना मिले तो कंपनी के ऊपर खतरा बन सकता था। तो बाकी कंपनी के तुलना में इसीलिए तनिष्क जो ब्रांड है इसका वो सबसे ज़्यादा ज्वेलरी बेचते हैं। तो टाइटन इसीलिए आज इंडिया के नंबर वन, अ, कंपनी बन चुके हैं और टाटा ग्रुप में सबसे ज़्यादा एक प्रॉफिटेबल कंपनी भी है, क्योंकि कोई छोटा मोटा कंपनी प्रॉफिट नहीं कर रहा है, इस बात को आपको याद रखना है। कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो अलग लेवल का है। साल भर के बात करूँ तो कंटिन्यूसली कंपनी प्रॉफिट को बढ़ाते चले जा रहा है। और क्वार्टर में भी कंपनी का अभी फाइनली सितंबर का रिजल्ट नहीं आया, इसका रिजल्ट कब आएगा मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले कंपनी के देखिए इन्वेस्टर कोई भी शेयर बेचने के लिए तैयार नहीं है। क्यों बेचे? जो कंपनी के ऊपर एवरेजली आपको दिखा दूं तो कंपनी एवरेजली कितना रिटर्न कमा के दिया, करीबन 30% के आसपास एवरेजली रिटर्न कमा के दे रहा है। तो हर कोई उसी कंपनी के ऊपर रहना चाहेंगे। और एक बात और भी कहूँगा, जब से कंपनी स्टार्ट हुआ तब से लेकर आज तक करीबन 70,000% से की परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न कंपनी जनरेट करके दिया। और टाइटन ने ही राकेश झुनझुनवाला जी को ही सबसे बड़ा रिटर्न बना के दिया है। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि अभी फिलहाल के लिए क्या टाइटन मल्टीबैगर रिटर्न बन सकते हैं? ऑब्वियसली फिर से एक हाई ग्रोथेबल, अ, ग्रोथ होने का चांसेस है। हाँ, अभी जितना रिटर्न मिला है उतना रिटर्न ना मिले, फिर भी अगर इस कंपनी के ऊपर आपको 10 टाइम्स भी रिटर्न मिल गया तो भी आप बहुत ज़्यादा पैसा कमा पाएंगे। 10 टाइम्स रिटर्न भी कोई कम रिटर्न नहीं है। तो फिलहाल के लिए क्या सिचुएशन है, फिलहाल के लिए इस कंपनी के सिचुएशन के बारे में बात करूँ तो लास्ट कुछ वीडियोस का डिलीवरी का डेटा दिखा दूँ तो कंपनी डिलीवरी थोड़ा सा वीक देखने को मिला, कभी-कभी जंप हो रहा है, कभी-कभी वीकनेस हो रहा है, फिर भी, अ, कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा डिलीवरी उठाया जा रहा है। और चार्ट पैटर्न के हिसाब से बात करूँ तो कंपनी के ऊपर एक cup with 100 pattern create हुआ और फाइनली ब्रेकआउट भी हुआ। और मैंने आपको ये भी बताया था कि इसके ऊपर कहाँ पे एंट्री बना था और कहाँ पे टारगेट बना, तो इजीली वो टारगेट को अचीव किया। देखिए डायरेक्टली को, कोई भी कंपनी टारगेट नहीं अचीव करता, कभी-कभी वो रिट्रेसमेंट भी करता है, उसके बाद आ, फिर से रिवर्सल करते हैं। इस, इस तरीके से पैटर्न्स को कहा जाता है। आप देखेंगे पैटर्न किस तरीके से बना, हायर हाई, हायर हाई यहाँ पे बनाते चला गया, फिर से इस तरीके से सिचुएशन क्रिएट कर रहा है। अगर इस हायर लेवल को ब्रेकआउट करे, इस हायर लेवल को ब्रेकआउट करे तो फिर से एक एंट्री जरूर लूंगा, क्योंकि जिस तरीके से पैटर्न क्रिएट हुआ है उस, उस पैटर्न को हायर हाई पैटर्न कहा, कहा जाता है। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर फोकस रखिए। फिलहाल के लिए अभी, आ, एक ही सिचुएशन है, उस सिचुएशन को अगर ब्रेकआउट करे तो बड़ा सा धमाका देखने को मिल सकता है। तो नेक्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है एवेन्यू, क्षमा चाहता हूँ, एवेंस टेक्नोलॉजीज कंपनी का नाम है। तो एवेंस टेक्नोलॉजीज के बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी एक ट्रेडिंग कंपनी है, तो एक ट्रेड करने वाला कंपनी है। ट्रेड मतलब हम लोग जो <laughs> मतलब ट्रेडिंग करते हैं स्टॉक मार्केट में उस तरीके से ट्रेड नहीं, कंपनी रियल फील्ड में ट्रेड करता है। और कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट आया, वो अपडेट क्या है आप देखेंगे, कंपनी SPLIT देने वाले हैं। तो कंपनी SPLIT का अनाउंसमेंट जो किया तो डेट यहाँ पे मेंशन नहीं हो, किया गया, अब मैं आपको पहले से बता रहा हूँ, कंपनी नाइन्थ नवंबर में आपको डिविडेंड सॉरी SPLIT देने वाला है। और SPLIT कितना देने वाला है, इसका फेस वैल्यू कितना है, फेस वैल्यू पाँच रुपया है और उसको एक करने वाला है। इसका मतलब हर एक शेयर के बदले आपको पाँच शेयर SPLIT के हिसाब से देने वाला है। तो डेट याद रखना, नौ तारीख को आपको SPLIT मिल जाएगा। तो उससे पहले इस कंपनी को वो स्टडी करिए, उसके बाद कुछ डिसीजन लेने के लिए सोचिए। तो वीडियो में अगर जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, धन्यवाद।